Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट science का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए science सब्जेक्ट का जो हमारा आखिरी चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, लास्ट चैप्टर जिसका नाम है chapter number 20 in the world of stars. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों ये जो चैप्टर है हमारा that is in the world of stars, इसमें हमने स्टार्टिंग के कुछ लेक्चर्स में हमने देखा था कि स्टार्स क्या होते हैं, कौन से टाइप के होते हैं, सन एंड प्लैनेट सिस्टम के बारे में हमने बताया था। फिर आपको ऐसे बहुत सारी चीज़ें बताई थी कि स्काई वॉचिंग कैसे किया जाता है, उसमें बहुत सारे कंसेप्ट थे, जेनिथ, नादिर क्या होता है, सेलेस्टियल बॉडी क्या होती है, सेलेस्टियल स्पीयर क्या होता है, एंड ऐसे बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इसके पहले के जो दोनों लेक्चर्स थे ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर्स थे, तो जरूर देखा होगा। आज हमारा थर्ड लेक्चर है, आज भी हमारा छोटा सा लेक्चर होने वाला है क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है और हम आखिरी पे पहुंच चुके हैं, यानी कि हम इसको अगर आराम से भी कंप्लीट कराते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़े थोड़े पार्ट्स में कराएंगे। तो बेसिकली आज थर्ड लेक्चर है, तो कोशिश करूंगा कि अगला जो लेक्चर होगा यानी कि लेक्चर नंबर 4 जो होगा उसमें आपका पूरा ये जो चैप्टर होगा कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि सेवन स्टैंडर्ड का science का 100% सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए आज का इस Lecture video की शुरुआत करते हैं। बेसिकली हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी थी, तो आज एक चीज़ हमें सीखना है, एक टॉपिक है हमारा मेन हेडिंग जो जिसका नाम है दोस्तों कंस्टलेशन। ठीक है, कॉन्स्टलेशन बोल लो या फिर कंस्टलेशन बोल लो, एक ही बात है दोस्तों। तो ये कंस्टलेशन एग्जैक्टली होता क्या है, इसका मीनिंग क्या होता है एंड इसके अंदर क्या क्या कंसेप्ट छुपे हुए हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो कंस्टलेशन is nothing but, यहाँ पे अगर मैं बात करूं अ ग्रुप ऑफ स्टार्स, अगर बहुत सारे स्टार्स एक ग्रुप बनाते हैं, कभी भी आपने नोटिस किया होगा दोस्तों कि हम जब आसमान की तरफ देखते हैं तो हमें बहुत सारे स्टार्स ऐसे दिखाई देते हैं जो ग्रुप में रहते हैं, झुंड में रहते हैं। आपने देखा भी होगा और नहीं देखा होगा तो आज ही जब लाइक इवनिंग हो जाएगा, जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, ठीक है ना, मैं तो बना रहा हूँ लाइक मॉर्निंग में, लेकिन आप जब देखोगे इसको रात में तो आसमान की तरफ जब देखना, स्काई की तरफ, तो आपको ना स्टार्स जो है ट्विंकलिंग करते हुए दिखाई देंगे, पर वो लोग ग्रुप में रहेंगे। Majority of the stars are in the group and कुछ स्टार ऐसे होते हैं जो अकेले रहते हैं, इंडिविजुअल रहते हैं, जैसे कि नॉर्थ स्टार जो होता है, नॉर्थ पोल स्टार जिसको बोलते हैं, वो अकेला रहता है, लाइक ठीक है ना, बड़ा सा रहता है ध्रुव तारा, ठीक है, ये सब जो स्टार्स होते हैं वो अकेले रहते हैं। लेकिन मेनली जो मैंने बोला कि बहुत सारे स्टार्स ऐसे भी आपको देखने मिलेंगे जो ग्रुप में रहते हैं। तो ऐसे स्टार्स जो ग्रुप में रहते हैं और हमारा जो सेलेस्टियल स्पीयर है, हमारा जो स्पीयर है ना, उसका एक पोर्शन को ऑक्यूपाई कर लेते हैं। ऑब्वियसली कि समझ लो एक रूम है, एक रूम में बहुत सारे लोग एक साथ खड़े हो गए तो हम क्या बोलेंगे, एक ग्रुप ऑफ पर्सन। वैसे ही हमारा जो स्पीयर है, सेलेस्टियल स्पीयर, उसमें अगर बहुत सारे स्टार ग्रुप में इकट्ठा होके स्टार्स रहते हैं तो वो टाइप के स्टार्स को हम लोग क्या बोलते हैं, कंस्टलेशन बोलते हैं। ठीक है, तो कंस्टलेशन का डेफिनेशन क्या हो गया, a group of stars occupying a small portion of the celestial sphere is called as the constellation. ये आपको याद रखना है। क्लियर है? बहुत ही सिंपल सा एंड स्वीट सा डेफिनेशन है इसका। ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। कुछ स्टार्स ऐसे होते हैं दोस्तों और ये चीज नोटिस भी करना आप लोग, ऑब्जर्व करना कि कुछ स्टार्स ऐसे भी होते हैं जो आसमान में ग्रुप में रहते हैं और उनके वजह से कुछ सर्टन फिगर्स बनता है, ठीक है ना। कुछ क्या बनता है दोस्तों, सर्टन फिगर्स। फिगर्स का मतलब क्या होता है, कोई भी आकृति बन सकती है, आकृति यानी कि फिगर्स जो होता है, कुछ भी पिक्चर जैसा बन सकता है। आप जैसे कि पिक्चर्स कौन सा हो सकता है कि आप स्टार्स को देखते रहो, बहुत सारे ग्रुप ऑफ स्टार्स है और उन लोग को आपस में कनेक्ट करके देखो इमेजिनेशन में, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि हाथ से कनेक्ट करोगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो इमेजिनेशन में आप कनेक्ट करके देखो और आपको ऐसा महसूस होगा कि यार कुछ ना कुछ शेप बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको ऐसा लगेगा कि ये स्टार जो है आपस में अगर मिला दिया जाए और आपस में अगर कनेक्ट कर दिया जाएंगे ना तो ये कहीं ना कहीं एक शेप बनेंगे। तो हो सकता है वो जो फिगर बनेगा या फिर जो शेप बनेगा वो कोई एनिमल का शेप बनता हुआ दिखाई दे, या फिर कोई ह्यूमन बीइंग का शेप बनता हुआ दिखाई दे, या फिर वो कोई भी ऑब्जेक्ट का, कोई भी वस्तु हो सकता है, कोई भी सामान हो सकता है, उस चीज का शेप जो है बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई शेप जो है आपको दिखाई देगा कि आप अगर उसको ध्यान से घूरते रहोगे, देखते रहोगे तो आपको वो चीज नजर आएगा। तो ये चीज आप प्रैक्टिकली करके देखना और हमें बताना कमेंट करके कि हमने कुछ शेप देखा क्या, चाहे वो कोई भी शेप हो सकता है। आप इमेजिनेशन आना चाहिए, आपको इमेजिनेशन करना आना चाहिए, बस आपको कुछ ना कुछ दिखाई देगा। और जो वेस्टर्न ऑब्जर्वर्स जो होते हैं, यानी कि जो वेस्टर्न कंट्रीज से, आपको पता ही है कि मेजोरिटी ऑफ द साइंटिस्ट जो आए थे वो वेस्टर्न कंट्रीज से आए थे, जैसे कि यूएस, इंग्लैंड, अमेरिका, ये सब जो, जो कंट्रीज है ना, उनके साइंटिस्ट पहले से ही ज़्यादा वर्किंग थे, ज़्यादा चीज़ों का इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज उन्होंने किया था। तो जो वेस्ट वाले जो कंट्रीज के जो ऑब्जर्वर्स थे, जो आसमान की तरफ देखते थे एंड एस्ट्रोनॉमर्स जो थे, उन्होंने क्या बोला कि ये जो हमारा सेलेस्टियल स्पीयर है, हमारा जो स्पीयर है, वैसे उन्होंने बताया कि 88 कंस्टलेशन में ये जो स्पीयर है वो डिवाइड हुआ। यानी कि जो हमारा ये सेलेस्टियल स्पीयर जो है ना दोस्तों, सेलेस्टियल ये स्पीयर जो है, उन्होंने बोला कि ये 88 डिवीजन में, यानी कि 88 टुकड़े में डिवाइड हुआ है। और ये 88 को क्या बोला, 88 कंस्टलेशन, यानी कि पूरे के पूरे स्पीयर को 88 कंस्टलेशंस में डिवाइड किया गया है। ऐसा किसने कहा था, वेस्टर्न ऑब्जर्वर्स ने कहा था। और उन्होंने एक और चीज बोला यहाँ पे, और एक कंसेप्ट उन्होंने बताया, he gives, they gives the idea about, it gives the idea about the zodiac sign, ठीक है ना। जोडियक साइन आपने सुना होगा नाम, ठीक है, राशि जिसको बोलते हैं दोस्तों। तो जोडियक साइन का उन्होंने आइडिया दिया कि ये जो कॉन्स्टलेशंस होते हैं ना, ये कॉन्स्टलेशंस के वजह से ही कहीं ना कहीं ये जो जोडियक साइंस है वो एक डेवलप होते हैं। तो उन्होंने बताया कि हमारा जो जोडियक साइंस है वो ट्वेल्व होते हैं, ठीक है, जोडियक साइंस जो होते हैं, तो ऐसे बारह जोडियक साइंस उन्होंने बताया। और साथ ही में जो इंडियन एस्ट्रोनॉमर्स है, वेस्टर्न लोग ने क्या बताया, वेस्टर्न लोग ने बताया कि जो है बारह जोडियक साइन प्रेजेंट होते हैं, यानी कि बारह जो राशियां होती है वो प्रेजेंट होती है, ऐसा उन्होंने आइडिया दिया अकॉर्डिंग टू द कंस्टलेशन. ये कंस्टलेशन का आइडिया उनको आया और ये आइडिया उन्होंने बताया। और जो इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे, जो हमारे इंडियन साइंटिस्ट आप बोल सकते हो, जो ऑब्जर्वर्स थे, उन्होंने बताया कि यहाँ पे हमारे सेलेस्टियल स्फीयर में 27 नक्षत्र है। तो जोडियक साइन 12, और उन्होंने बताया कि हमारे सेलेस्टियल स्फीयर में क्या है, नक्षत्र भी प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, नक्षत्र प्रेजेंट है, वो भी कितने नंबर में प्रेजेंट है, 27। तो 27 नक्षत्र हमारे सेलेस्टियल स्फीयर में प्रेजेंट है। और आपने ये वर्ड सुना भी होगा कि यार राशि तेरा क्या है, तेरा कौन सा राशि है, तेरा सनशाइन भी बोलते हैं, ठीक है, वही होता है। जोडियक साइन क्या है, तू कौन से नक्षत्र में जन्म लिया, ऐसा होता है ना दोस्तों, आपने देखा होगा according to the Indian mythology, हमारा जो इंडियन कल्चर है उसके हिसाब से ये सब चीज़ हम ज़्यादा फॉलो करते हैं। शादी भी अगर करना होता है तो पहले वो राशियों का नाम मिला के देखा जाता है, उसके बाद बहुत सारे नक्षत्र देखा जाता है, कुछ अच्छे मुहूर्त पे देखा जाता है। तो ये मुहूर्त एंड ऑल क्या है, ये सब नक्षत्र का खेल है। तो यही सब इसमें बताया गया है, ठीक है ना। तो नॉट एग्जैक्टली बट ये चीज कैसे आया वो बताया गया, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि जो वेस्टर्न साइंटिस्ट थे उन्होंने बोला कि तो ट्वेल्व जोडियक साइन है और इंडियन ने बोला ट्वेंटी सेवन नक्षत्र है। तो अब ये जोडियक साइन और ये नक्षत्र एग्जैक्टली क्या होते हैं ये मैं आपको डिस्कस कराऊंगा। तो सबसे पहले इसको मैं रफ कर लेता हूं, फिर आपको मैं ये दो चीजें, आज छोटा सा लेक्चर होने वाला है, तो अभी आने वाला जो पार्ट है जोडियक साइन और नक्षत्र क्या होता है ये मैं आपको अभी बताने वाला हूं। तो ध्यान से देखना, एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। तो चलो शुरुआत करते हैं जोडियक साइन के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको रफ कर लेता हूं दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ, ठीक है, फटाफट से। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चीज़ जानना, और आप ये चीज़ अगर आप जान जाते हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा आगे जब अगर आप एस्ट्रोनॉमी के ऊपर पढ़ाई करोगे, क्योंकि बहुत सारे देखोगे आप तो बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं ये सब चीज़ में, ज्योग्राफी पढ़ना, एस्ट्रोनॉमी पढ़ना, क्योंकि ये सब चीज़ इंटरेस्टिंग होता है, हमें भी पता होना चाहिए ना यार ये सब चीज़ एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है। तो हम बात करेंगे सबसे पहले जोडियक साइन के बारे में, उसके बाद बात करेंगे नक्षत्र। तो जोडियक साइन, ठीक है, हेडिंग डाल दिया मैंने जोडियक साइन। अब ये जोडियक साइन एग्जैक्टली होता क्या है, तो बेसिकली जो हमारे वेस्टर्न साइंटिस्ट थे, एस्ट्रोनॉमर्स थे, उन्होंने क्या बोला कि जो हमारा एक्लिप्ट है, यानी कि आपको पता होगा कि अर्थ इज ए एक्लिप्ट, ठीक है। तो हमने वो चीज पढ़ा भी था लेक्चर नंबर टू में। तो जो हमारा एक्लिप्टिक है दोस्तों, हमारा ये जो एक्लिप्टिक है, ये उन्होंने बोला ऐसे बारह हिस्सों में डिवाइड किया। It is divided into twelve parts. Ecliptic क्या है, इट इज डिवाइडेड इनटू कितने पार्ट्स में, बारह पार्ट्स में। उन्होंने बोला कि हमारा जो एक्लिप्ट है वो बारह पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ऐसा, ठीक है। और ये जो बारह पार्ट्स में उन्होंने बोला डिवाइड किया है, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि हमारा जो स्पीयर है एक सर्कल की तरह है, अगर देखा जाए तो सर्कल की तरह है, यानी कि टोटल एंगल कितना होगा। अगर आपने मैथ्स पढ़ा है तो आपको याद होगा कि पूरे सर्कल में अगर हम एंगल अगर कंसीडर करते हैं तो कितना होता है दोस्तों, टोटल एंगल होता है 360 डिग्री। तो जब उन्होंने बोला कि हमारा जो एक्लिप्टिक है वो 12 पार्ट्स में डिवाइड हुआ है, तो 360 को अगर मैं 12 पार्ट में डिवाइड करूंगा तो हर एक का जो एंगल हमें मिलेगा दोस्तों वो कितना मिलेगा, इज इक्वल टू, ठीक है, यहां पे 360 डिवाइड बाय 12 will get 30 degree, यानी कि हर जोडियक साइन का जो डिग्री होगा वो कितना हो जाएगा दोस्तों, ईच जो होगा वो 30 डिग्री का होगा। ईच जोडियक साइन जो होगा वो कितने का होगा, 30 डिग्री होगा। ऐसा उन्होंने ये चीज प्रूफ करके दिखाया, ठीक है ना। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत आराम आराम से बता रहा हूँ कि पहले उन्होंने तो बोला कि हमारा जो जोडियक साइन है वो हमारे एक्लिप्ट के हिसाब से 12 पार्ट्स में डिवाइड है, तो हर एक का डिग्री कितना हुआ, तो टोटल 360 होता है, डिवाइड बाय 12 कर लो तो हर एक का जो डिग्री होगा जोडियक साइन का वो कितना होगा, 30 डिग्री होगा। और यही जो ईच पार्ट है ना, यही जो ईच पार्ट है, यानी कि 30 डिग्री का जो ईच पार्ट है, एक हिस्सा जो है, इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, जोडियक साइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जोडियक साइन।
क्लियर है? बहुत सिंपल सा डेफिनेशन है। तो आप सीधा सीधा अगर आपको कोई पूछता है what do you mean by zodiac sign, तो zodiac sign is nothing but our ecliptic when divided into 12 parts, each part of 30 degree consist of that will be called as a zodiac sign. ये आपको समझ में आ गया, ओके। एंड यही जोडियक साइन है, इसी का एक और नाम आ, हमारे इंडियन कल्चर में दिया गया है दोस्तों, जिसको हम लोग बोलते हैं राशि का नाम, ठीक है। राशि सिंपल वर्ड है राशि, तो राशि जो बोलते हैं उसी को हम लोग जोडियक साइन भी बोलते हैं, ठीक है ना। अब ये जो राशि होती है, जैसे हम इन्होंने बोला कि 12 राशियां हैं ना, 12 पार्ट्स में डिवाइड किया, यानी कि जो राशियां होंगी जोडियक साइन होंगी वो कितने होंगी, 12 होंगे, ठीक है। तो there are 12 zodiac sign, there are 12 zodiac sign, ठीक है। 12 राशियां प्रेजेंट है हमारे पास, तो वो 12 कौन से हैं ये आपको जानना जरूरी है, क्योंकि बेसिकली क्वेश्चंस आपको बहुत ज्यादा टफ नहीं पूछता है, बहुत सिंपल ही पूछता है कि जो 12 राशियां हैं उनके नाम बताओ, तो बहुत सिंपल है। तो मैं आपको नाम भी बता देता हूं कि देयर आर 12 राशि। सबसे पहला जो राशि है जिसका नाम है दोस्तों एरीज, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख के रहा हूं दोस्तों, आप ध्यान से देखना, एरीज हो गया, फिर टॉरस हो गया, ठीक है, ओके। उसके बाद होता है आपका जेमिनी, ठीक है, जेमिनी, ठीक है, ये सब नाम है दोस्तों, ठीक है। जेमिनी हो गया, फिर उसके बाद कैंसर, ठीक है, कैंसर, उसके बाद है लियो, ओके। एंड नेक्स्ट अगर मैं बात करूं लियो के बाद आता है वर्गो, ठीक है, वर्गो, उसके बाद है लिब्रा, ओके, लिब्रा, उसके बाद आता है स्कॉर्पियो। ये सब लाइन में है, ठीक है दोस्तों, पहले से लेकर ट्वेल्थ तक मैं बता रहा हूँ, वो भी सीक्वेंस में लाइन वाइज होता है, पहले नंबर पे ये, दूसरे नंबर पे ये, ऐसा लाइन वाइज होता है। उसके बाद स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो के बाद आता है सैजिटेरियस, ठीक है, सैजिटेरियस, उसके बाद आता है दोस्तों कैप्रिकॉन, ठीक है, Capricorn, this is P, Capricorn, ठीक है, कैप्रिकॉन हो गया। उसके बाद एक्वेरियस आता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं एक्वेरियस, एंड लास्ट में आता है दोस्तों पाइसेस। ये टोटल 12 है, आप काउंट भी कर लो, टोटल 12 होंगे। देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 एंड 11 एंड 12। तो ऐसे 12 राशि है, यानी कि 12 ज़ोडिएक साइन है। अभी इसका मतलब क्या होता है, इसका कुछ खास मतलब तो नहीं है, मतलब एक्चुअली देखा जाए तो मतलब तो बहुत है अकॉर्डिंग टू इंडियन माइथोलॉजी। हमारे इंडिया के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसके मतलब बहुत सारे, लेकिन वो हम लोग का एस्ट्रोनॉमी का लेक्चर तो चल रहा नहीं है कि मैं बता पाऊँ, एंड मुझे not beyond the limit knowledge भी नहीं है एस्ट्रोनॉमी का। आपको पता ही होगा कि हम science पढ़ रहे हैं, तो science के हिसाब से बेसिकली ये क्या है, ट्वेल्व ज़ोडिएक साइन है, हर एक का थर्टी डिग्री है, थर्टी डिग्री है, और इसका एक हिंदी में नाम भी होता है। बेसिकली आपने सुना होगा कि शायद टीवी वगैरह पे जो राशिफल वगैरह आता है, आपने देखा होगा, तो वो राशिफल हमें क्या बताता है कि हमारा दिन कैसा जाने वाला है, हमारा मंथ कैसा जाने वाला है, हमारा वीक कैसा जाने वाला है, उसके हिसाब से पता चलता है, ठीक है। तो एरीज मेष राशि होता है, फिर वृष राशि, फिर आपका जेमिनी। एग्जैक्टली हिंदी में मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, पर आप रेफर कर सकते हो, आपके माँ बाप से पूछ सकते हैं, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सीनियर है, मेरे से भी सीनियर होंगे, तो उनको हिंदी में एग्जैक्टली क्या बोलते हैं वो पता होगा, तो एक बार जरूर से पूछना। तो जो मुझे पता है मैं बता सकता हूँ, ठीक है, दैट इज मेष, ठीक है। uh, एक होता है दिस इज कर्क राशि, कैंसर को कर्क राशि बोलते हैं। फिर दिस इज हाँ जेमिनी का मतलब होता है मिथुन राशि, यस मुझे याद आ गया, दैट इज मेष। फिर ये आपका वृष हो गया, मिथुन राशि, ये कर्क बोलते हैं, कैंसर को कर्क बोलते हैं। लियो का मतलब होता है सिंह राशि, वर्गो मतलब कन्या राशि, लिब्रा मतलब तुला, स्कॉर्पियो मतलब लाइक वृश्चिक राशि, सैजिटेरियस मतलब होता है दोस्तों धनु राशि, ठीक है, कैप्रिकॉन मकर राशि, एक्वेरियस मतलब कुंभ राशि एंड पाइसेस मतलब क्या होता है दोस्तों, मीन राशि। तो इसमें से अगर मैं मेरा बात करूं, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द राशि का नाम, अकॉर्डिंग टू ज़ोडिएक नेम अगर मैं बात करूं, जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन बता रहा हूं कि मेरा जो राशि है वो लियो नाम का राशि है। तो प्लीज आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग के नाम के हिसाब से कौन सा राशि है, ठीक है, वो आपके माँ बाप आपको बताएंगे या फिर आप जो है रेफर कर सकते हो, कहीं से भी आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, आपके नेम के हिसाब से आपका कौन सा राशि आता है वो आपको पता चल जाएगा। तो जरूर से रेफर कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा। तो ये थे ट्वेल्व राशि, बस इतना ही यहाँ पे आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है, ज्यादा यहाँ पे डीप में दिया नहीं है, तो दैट्स वाई यहाँ पे मैं इतना ही बता सकता हूँ। तो ये हो गया हमारा ज़ोडिएक साइन। और एक लास्ट छोटा सा टॉपिक रह गया हमारा, उसको भी करा देता हूँ, जिसका नाम है नक्षत्र। तो नक्षत्र एग्जैक्टली क्या होता है ये भी मैं करा देता हूँ, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो फटाफट से इसको रफ कर लेते हैं एंड फिर चलते हैं हमारे आखिरी टॉपिक आज के लिए, जो हमारा आज का आखिरी टॉपिक रहेगा इस लेक्चर का, जो कि है नक्षत्र। तो नक्षत्र एग्जैक्टली क्या होता है ये हम आपको बताएंगे, ध्यान से देखना, बने रहिए हमारे साथ। ओके, तो हेडिंग डाल देते हैं सबसे पहले, क्या बोला मैंने, नक्षत्र, ठीक है। तो नक्षत्र एग्जैक्टली क्या होता है ये हम लोग डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली अगर बात करें नक्षत्र की, तो जैसे कि आपको पता है कि हमने एक्लिप्स को जब 12 हिस्से में डिवाइड किया तो क्या आया, हमारा ज़ोडिएक साइन आया। वैसे ही नक्षत्र क्या बोलता है कि हमारा जो मून होता है, हमारा जो मून होता है दोस्तों, आपको पता ही है कि मून हमारा अर्थ का क्या करता है, चक्कर काटता है। मून हमारे अर्थ का चक्कर काटता है। जिस प्रकार अर्थ हमारे सन का चक्कर काटता है, वैसे मून जो है अर्थ का चक्कर काटता है। और उसको एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में, यानी कि वन रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए मून को अर्थ का कितना दिन लगता है, 27.3 डेज लगते हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि हमारा अर्थ जब सन के पूरा एक चक्कर काटता है तो उसको 365 डे लग जाते हैं, यानी कि हमारा जो एक साल का टाइम होता है ना वो पूरा लग जाते हैं। लेकिन मून को सिर्फ 27.3 डेज लगता है अर्थ के चक्कर काटने के लिए, वन डे का। तो ये हो गया सबसे पहला चीज कि हमारा जो मून है उसको एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए अर्थ के आसपास उसको 27.3 डेज लगते हैं, ठीक है। और ये जो पोर्शन वो ट्रैवल कर रहा है, जो मून जो ट्रैवल कर रहा है एक दिन के अंदर, उसी चीज को हम लोग बोलते हैं नक्षत्र। यानी कि ये जो मून है ये एक दिन के अंदर जितना भी पोर्शन ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, पूरे कितने दिन लग गए, 27.3 डे लग गए उसको। लेकिन एक दिन में जितना भी वो ट्रैवल करेगा, मून जो है जितना भी वो डिस्टेंस ट्रैवल करेगा कितने में, एक दिन के अंदर, एक दिन के अंदर मून जितना भी डिस्टेंस ट्रैवल करेगा उसी चीज को क्या बोलते हैं दोस्तों, नक्षत्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नक्षत्र बोलते हैं। ये डेफिनेशन आपको याद रखना है। तो कोई भी अगर पूछता है what do you mean by nakshatra, तो आपको सीधा बोलना है कि the distance travelled by the moon in one day, the distance traveled by the moon around the earth in one day is called as the nakshatra. तो ये बहुत बेसिक सा डेफिनेशन है, सिंपल सा डेफिनेशन आपको समझ में आ गया। तो अगर हम कंसीडर करें कि आपको पता है कि हमारा टोटल डिग्री कितना है, 360 डिग्री है, तो अगर हम 360 डिग्री को एग्जैक्टली 27.3 डेज लगते हैं मून को चक्कर काटने के लिए, तो 27.3 तो नहीं लूंगा मैं, राउंड फिगर लेता हूं, 27 ही लेता हूं। तो अगर मैं 360 डिग्री को 27 से अगर मैं डिवाइड करूं, यानी कि जो हमारा नक्षत्र का जो टाइम पीरियड है अर्थ का मून का चक्कर काटने का, तो उससे अगर मैं 360 को डिवाइड करूंगा इक्वल पार्ट में, तो यहां पे जो हमें वैल्यू मिलेगा, ये जो वैल्यू मिलेगा वो कितना मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे हमने निकाला हुआ है that is thirteen degree twenty minute, इसको बोलते हैं। ये डिग्री का सिंबल है तो इसमें पूरा पूरा लिख के दिखाता हूं आपको, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। Thirteen degree and twenty minutes, यानी कि तीस डिग्री बीस मिनट का उसका वैल्यू है, कितने का, एक पर्टिकुलर रिवॉल्यूशन का। ओके, समझ में आ रहा है दोस्तों? यानी कि हर पार्ट जो होगा नक्षत्र का, एक जो पार्ट होगा, ईच पार्ट जो होगा उसका वैल्यू हमें मिल गया। कितना मिल गया, that is thirteen degree and twenty minutes का वैल्यू मिला, ठीक है। और यही जो थर्टी डिग्री ट्वेंटी डिग्री का जो वैल्यू है ना दोस्तों, यही जो नक्षत्र है इसका वैल्यू है। और ये नक्षत्र जो होता है ना, ये क्या है, it is also known from it the brightest star, जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे योग तारा। यानी कि समझ लो कि नक्षत्र के अंदर बहुत सारे स्टार्स होते हैं, ठीक है। नक्षत्र के अंदर क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे स्टार्स होते हैं, और यही जो स्टार्स होता है ना नक्षत्र के अंदर, इसमें से एक सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है, एंड वो सबसे ब्राइटेस्ट स्टार्स का नाम है दोस्तों योग तारा। तो ये आपने नाम सुना होगा तो आप इमेजिन कर सकते हो, या फिर अगर आपको याद आता है तो it is well and good, नहीं याद है तो you can ask your mom dad also, शायद उनको पता होगा, क्योंकि uh, हमारे जनरेशन के आगे हैं वो, तो एक जनरेशन के आगे हैं तो ये सभी चीज़ उनको ज़्यादा पता चलती है, क्योंकि ये सब चीज़ के बारे में उनको लाइक उनके पेरेंट्स से ही पता चल जाता है। हम तो ये सब चीज़ें जो है वो पढ़ के पता चलती है, क्योंकि हमारे पेरेंट्स ने हमको नहीं बताया, लेकिन उनके पेरेंट्स ने उनको जरूर से बताया होगा, तो ये शायद आप देख सकते हो, ठीक है। तो यही था नक्षत्र के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है आज का, ये होता है समाप्त, जिसमें हमने बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें आज पढ़ी है कि बेसिकली क्या होता है ज़ोडिएक साइन, नक्षत्र क्या होता है, एंड बहुत सारे कंस्टलेशन के चीज़ों के बारे में पढ़ी है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अगले लेक्चर में जल्द लेकर आऊंगा आपके लिए, जिसमें हम लोग कंस्टलेशन कैसे बनते हैं, बेसिकली कि बहुत सारे शेप्स की जो मैंने बात किया था, क्या क्या शेप्स बनते हैं कंस्टलेशन के, ये सभी चीज़ हम डिस्कस करेंगे लेकिन अगले लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.